Hello students, welcome to my channel Concept of Success Students, आज की इस वीडियो में हम study करने वाले हैं Jackboard द्वारा जो model प्रस्पदर जारी किया गया है 2021-20 परिक्षा के लिए इसके questions को हम हल करेंगे इस वीडियो में हम set 4 को solve करेंगे इससे पहले मैं set 1, set 2 और set 3 का video upload कर चुका हूँ आप हमारे YouTube चैनल पर जाईए और उन सभी वीडियो को भी जरू देखे क्योंकि इसमें जो select किया गया question है बहुत ही important है क्योंकि Jack द्वारा ये बनाया गया है और ये आपका exam में sure cert है कि आने वाला ही question है बहुत ही chance है ज्यादा कि इससे question आपका उठेगा ही उठेगा ठीक है तो देखे आर क्या है ये class 10 का है और subject ये science है और समय आपको डेड़ घंटा दिये जाएगा इसमें और ये total 40 marks का है ठीक है सभी प्रशन अनिवार है खुल 40 प्रशन है इसमें प्रतेक के लिए एक अंग निधारीत है प्रतेक प्रशन के चार विकल्प दिये गए है सही विकल्प का चेयन करना है और गलत उतर के लिए कोई भी अंग नहीं काटे जाएंगे यानि कि negative marking इसमें नहीं है ठीक है तो चलिए फटा फट सम इसके questions को solve करते हैं और यह बहुत ही important question है आप पका इसको पढ़के जाएंगे आपके exam में questions आएंगे ही आएंगे इससे ठीक है चलिए start करते है इस वीडियो को चलिए क्या है हमारा पहला question यदि आपतित किरन और प्रावर्तित किरन के बीच 90 degree का कोन बनता है तो परावर्तन कोन होगा तो जैसा कि आपको पता होगा कि आपतन कोन बरावर्तन कोन के ठीक है तो आपतित किरन और प्रावर्तित किरन के बीच में बनता है आपका आपतन कोन और प्रावर्तन कुन ठीक है तो ये दोनों दो भाग में बढ़ जाएंगे अगर ये 90 है तो एंसर कितना हो जाएगा आपका 45 डिगरी चलिए कोशन नमर 2 देखते हैं ध्रू और वकरता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं तो students ध्रू और वकरता केंद्र को मिलान सेंटीमीटर याने कि 32 सेंटीमीटर ठीक है चलिए कोशन नमर 4 देखते हैं किसी आउतल धर्पन में वस्तु कहां रखा गया है या कहां रखा जाए जिससे उसका सीधा और आवर्धित परतिभीम बनेगा तो उसे हम कहां रख सकते हैं देखे धुरू और फोकस के बीच में जब आप वस्तु को रखते हैं तो उसका जो परतिभीम बनेगा वो आवर्धित बनेगा ठीक है और सीधा बनेगा चलिए कोशन नमर 5 क्या कहता है उतल धर्पन का परियोग निमलिखित में किस वस्तु में किया जाता है तो देखे ऑप्सन क्या क्या दिया है गारी के गारी मिरर में उतल दर्पन का उप्योग किया जाता है गारी के हेडलाइट में उतल दर्पन का किया जाता है अपना चेहरा देखने के लिए समतल दर्पन असोशन दर्शी में आपका हो जाता है लेंस का परियोग ठीक है तो आप्सन नमबर ए हो जाएगा 5 का ठीक है आप वर्तान को दर्श आता है ठीक है इंगलिस में इसे बोलते हैं reflection of light ठीक है question number 6 का B answer हो जाएगा आपका चलिए question number 7 क्या कहता है lens के किस बिंदू पर प्रकास की किरने अपने मुख्यपत से विचलित नहीं होती तो वो है आपका प्रकासिक केंद्र जब प्रकास की किरने lens से प्रकासिक केंद्र से होकर गुजरती है तो प्रकास की किरन अपने मुख्यपत से विचलित नहीं होती ठीक है चलिए question number 8 क्या कहता है उत्तर lens को अभि सारी lens कहते है क्योंकि ये समांतर आने वाली किरनों को वो क्या करता है एक जगा जमा कर देता है ठीक है तो यह परकास की किरनों को एक जगा एकतरित करता है यानिकि जमा कर देता है उत्तल लेंस में अगर कोई समांतर परकास की किरन जाएगी तो एक जगा क्या हो जाती है जमा हो जाती है ठीक है चलिए 9 number question क्या गयता है नेत्र में जाने वाली प निकट बिंदू क्या है देखे समान नेत्र का निकट बिंदू होता है 25 cm और यही आपका question पूछेगा कि दूर बिंदू तो हो जागा आपका अनन्त चलिए question number 11 क्या कहता है मानों नेत्र में प्रतिभीम की प्रकृति क्या होती है या फिर कैसी होती है ठीक है तो होता है आपक दूर दृष्टा होने का क्या कारण है तो जरा दूर दृष्टा होने का क्या कारण होता है वो है आपका समंजन चमता घट जाना ठीक है जब किसी वेक्ति के आपका समंजन चमता घट जाता है तो उसे क्या होता है जरा दूर दृष्टता चलिए question number 13 क्या कहता है अभी ने की focus को control करता है ठीक है next question है हमारा 14 निम लिखित में कौन सी रशानी का भी किरिया संतूलित है तो हमें check करना है कि इन में से कौन से भी किरिया संतूलित है ठीक है तो चलिए फटा-फट से check करते हैं पहले भी यह सवाल आ चुका है संतूलित करने वाला ठीक है यह question सिर्फ change होत करने का यानि कि balance करने का जो concept होता है वो सेम रहता है ठीक है देखिए हम count करेंगे LHS side में और RHS side में परमानों की संक्या ठीक है तो देखिए इधर एक फेरस है इधर आपका तीन फेरस है यानि कि यह तो गलत हो जाएगा चलिए option B में क्या दिया है 3 फेरस है तो इधर देखिए hydrogen 4 दूनी 8 है ठीक है तो यह गलत हो गया चलिए option C क्या दिया है 3 फेरस इधर है 3 फेरस इधर भी है यहाँ पर देखिए 4 दूनी 8 hydrogen है यहाँ भी 4 है ठीक है यह 4 oxygen और यहाँ पर भी देखिए 4 oxygen है तो option number C आपका सही है चलिए question number 15 क्या कहता है दिये गए समीकरन में किस पदार्थ का उपचयन तथा अपचयन हो रहा है तो देखिए यहाँ पर एक reaction दिया हुआ है copper oxide react कर रहा है किस से hydrogen gas से ठीक है और यह क्या बना रहा है देखिए copper अलग हो जा रहा है यहाँ से oxide इस से निकल जा रहा है और यह oxygen जूट जा रहा है किस के साथ hydrogen के साथ तो हम जानते हैं कि उपचयन में oxygen जूटता है और अपचयन में oxygen तूटता है ठीक है तो यहाँ पर देखिए hydrogen में oxygen जूटा और क्या बना दिया water यहाँ है hydrogen में oxygen जूट रहा है और यहाँ देखिए copper oxide से copper तूट रहा है यहाँ कि copper से oxygen अलग हो रहा है तो copper से जब oxygen अलग हो रहा है तो यहाँ copper oxide का हो जा रहा है, अब चैयन, और यहाँ पर hydrogen का हो जा रहा है, उप चैयन, क्योंकि hydrogen में oxygen जूट रहा है, और copper oxide से oxygen तूट रहा है, तो option C यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, चलिए अगला सवाल 16 number क्या कहता है, रशानी के अभी किरिया में भाग लेने वाले प कुल दर्वमान अभीकारक के दर्वमान के होता है, क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है, जैसा कि हमने दर्वमान सर्वच्छन का नियम पढ़ा था, कि किसी भी रशानी के अभी किरिया में उत्पाद का ना तो स्रीजन होता है, ना ही उसका विनास होता है, तो कुल है CH4 को हम मिथेन पढ़ते हैं मिथेन को जब ऑक्सिजन की उपस्तिती में जलाया जाता है तो क्या-क्या बना रहा है कार्बन डायोकसाइड वाटर और उर्जा ठीक है तो यह किस प्रकार की अभिकिरिया है तो देखें यहां पर उर्जा बना रहा है तो यह हो जाएगा आप लवन और कार्बन डायोकसाइड और जल बनाता है तो उप्रोक्त समिकरन में A क्या है तो यहां पर A जो है इसके बारे में बताना है कि A क्या है तो देखें यहां पर क्या बना रहा है A पलस अमल यानि कि Acid है और यह कोई A कोई पदार्त है तो यहां बन रहा है आपका लव question का answer हो जाएगा आपका C carbonate ठीक है चलिए question number 20 क्या कहता है निमलीखित में से किस पदार्थ में नीला पत्र डालने पर वह लाल नहीं हो जाएगा ठीक है यानि कि यहाँ पे जो पदार्थ दिया हुआ है इसमें से कौन सा एसा पदार्थ है जिसमें कि हम नीला लिटमस पेपर डाले तो वह रेड नहीं हो यानि कि लाल नहीं हो तो देखिए अगर नीला लिटमस पेपर को आप acid में डालिएगा तो वह रेड हो जाएगा ठीक है और अगर आप नीला लिटमस पेपर को छारक में डालते हैं तो वो रेड नहीं होगा ठीक है तो यहाँ पर देखिए sodium hydroxide आपका छारक है अगर आप निले लीटमस पेपर को sodium hydroxide में यानि की छारक में डालेंगे तो वो लाल नहीं होगा ठीक है वो blue का blue ही रह जाएगा चलिए अगला सवाल देखते हैं चलिए question number 21 क्या कहता है दिये गए किस लवन में क्रिश्टली करन का जल मौजूद है ठीक है तो देखिए यहाँ पर कुछ product दिया हुआ है यानि कि कुछ यहाँ पर compound दिया हुआ है तो इन सभी में कौन सा ऐसा compound है यानि कि योगिक है जिसमें क्रिश्टली करन का जल मौजूद है तो यह है आपका C देखिए यहाँ पर इसे क्या पढ़ेंगे C U S O 4 into 5 H 2 O ठीक है तो यह 5 H 2 O जो है वो आपका क्रिश्टली करन का जल है ठीक है चलिए अगला सवाल देखते है Question Number 22 क्या कहता है जल की अस्थाई को ठोलता दूर करने में किस लवन का परियोग किया जाता है तो स्ट्वेंट्स जल की अस्थाई को ठोलता को दूर करने में हम sodium carbonate का use करते हैं ठीक है चलिए अगला सवाल देखते हैं देखे, question number 23, क्या कहता है, जल की उपस्थिती में, hydrochloric aml, अपना amlिय गुन परदर्शित करता है, क्योंकि, उसमें, OH-ion उपस्थित रहता है, नहीं, ये गलत है, उसमें, H+, iron उपस्थित रहता है, तो ये option आपका हो जाएगा, सही, ठीक है, देखे, hydrochloric acid को, जब जल में हम डालते हैं, तो उसमें, कौन सा iron तूटता है, H+, iron, ठीक है, तो ये ही देखे, यहां लिखा है, जल की उपस्थिती में, hydrochloric aml, अपना amlिय गुन परदर्शित करता है, amlिय गुन कब परदर्शित करता है, जब H+, iron, उसमें रहेगा, उस million में, ठीक है, तो option B आपका सही हो जाएगा, question number 23 का, option B, चले, next question देखते हैं, question number 24, पदाथ A, B, C, D का, pH मान करम सा 2, 4, 7, 14 है, ठीक है, यह पदाथ में, कौन सा छारक है, यानि कि इन में से कौन सा छारक है, ठीक है, तो देखिए, A का वेलू है 2, B का वेलू है 4, C का वेलू है 7, और D का वेलू है 14, तो यहाँ पे पूछ रहा है, छारक कौन है इन में से, ठीक है, तो देखिए, 7 से जो कम होता है, वो आमलिये होता है, और 7 से उपर जो होता है, वो छारिय होता है, तो 7 से उपर कौन है? 14, तो यहाँ पर आपका option हो जाएगा D, 24 का answer हो जाएगा आपका D, चलिए question number 25 क्या कहता है? इस चित्र में कौन से अभी किरिया हो रही है? तो देखिए यहाँ पर एक figure दिया हुआ है, जिसमें की एक plate में कुछ चीज रखा हुआ है, जिसे हम बोलते है silver chloride, ठीक है? तो यहाँ देखिए खिड़की से परकास की किरन आ रही है सुरी की परकास आ रही है और यह अभी किरिया हो रही है यहाँ पर तो यह अभी किरिया होने के बाद जो भी प्रक्रम उतरदाई है तो कौन सा जिव प्रक्रम होता है वो? वो होता है आपका सनवाहन ठीक है? सनवाहन के कारण ही जो सरी में भोजन है एजगा से दुसरे जगा जाती है, ठीक है? चलिए अगला सवाल है question number 27, प्रकास translation में निमलीखित में किस पदार्थ की अवर्शक्ता नहीं होती यानि की photosynthesis यानि की प्रकास translation में कौन सी पदार्थ की जरूरत नहीं होती, तो देखिए जल का तो जरूरत होता है, कार्बन डियोक्साइड का भी होता है कार्बो हैड्रेट ये तो नहीं होता है, ठीक है? तो option सी हो जाएगा आपका सही, और chloroplast तो चाहिए चाहिए, क्योंकि chloroplast सही chlorophyll मिलता है, ठीक है? तो परकास translation में chlorophyll तो जरूरत है, तो इन तीनों का जरूरत पढ़ता है पर कार्बो हैड्रेट का जरूरत नहीं पढ़ता है चलिए अगरा सवाल देखते हैं question number 28 क्या कहता है? मनुष्य में किस परकार का portion होता है? तो मनुष्य में होता है आपका पर जीवी portion, क्योंकि हम लोग दूसरे जीवे पे आसरित होते हैं ना हम लोग अपना भोजन स्वेम नहीं बनाते हैं यहाँ पे kitchen में बनाने की बात नहीं हो रही है यहाँ natural रूप से खाना बनाने की बात हो रही है तो natural रूप से कौन बना लेता है खाना? वो है आपका स्वपोसी जीव जैसे की पेड़ पौधा पर हम लोग तो नहीं बना पाते तो यहाँ पूछा है मनुष्य में किस परकार का portion होता है तो यहाँ हो जागा answer आपका परजीवी portion प्रानी ठीक है? यहाँ परजीवी portion होता है हम लोग दूसरे जीव पे आस्रित होते हैं पेड़ पौधा, जीव जन्तु यह सब होता है ना तो उन पर हम आस्रित होते हैं ठीक है? चलिए अगला स्वाल देखते हैं तो यह होता है आपका कोशी का द्रव्य में ठीक है? कोशी का द्रव्य में स्वासन पकिरिया में गुलकोज का पाईरू वेट में तूटता है ठीक है? चलिए अगला स्वाल क्या है? question number 31 पाउधों में पत्यों द्वारा बने हुए भोजन का सन्वाहन किसके द्वारा होता है? तो यह होता है आपका phloem के द्वारा जैसा कि आपने पढ़ा होगा जैलेम जल का सन्वाहन करता है और phloem क्या करता है? food का ठीक है? तो यहाँ पे 31 का एंसर हो जाएगा B ठीक है? चलिए अगला question है question number 32 किसी जीव को अपना अस्तित्व बनाये रखने के लिए कौन परकिरिया अवश्चक है? तो देखे अगर आपने set 3 को पढ़ा होगा तो इस एंसर को आप जरूर जानते होगे तो यह question आपके लिए मैं छोड़ देता हूँ ठीक है? आप इसका answer हमें comment box में जरूर लिख के दे ठीक है? अगर आपने यहाँ तक पढ़ा होगा और यहाँ तक यह वीडियो देखी होगी तो यहाँ पर इस एंसर को आप जरूर दीजिएगा ठीक है? आप हमें comment box में इसका answer दीजिएगा ठीक है? चलिए question number 33 क्या गाता है? दिया गया चीतर किस प्रकार के जनन को दर्शाता है? तो देखे यहाँ पर एक पत्ता है अब पत्ते में नए पौधे उगाते हैं ठीक है? इसके corner से ठीक है? और यहाँ पर जड़ भी आ जाता है तो यह जो जननन है यह किस प्रकार का है? अंकूराद ठीक है? नोद भीद मतलब होता है अंकूरित हो जाना चलिए अगला स्वाल है question number 35 गरभासे के किस भाग में निशेचन होता है? तो वो होता है आपका डीम वाहनी में ठीक है? गरभासे की जो डीम वाहनी होती है वहाँ पर आपका होता है निशेचन चलिए अगला स्वाल देखते है question number 36 जल विदुद संयंत्र के लिए निमलिखित में कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है? ठीक है? तो यह अनवी करनिय उर्जा स्रोत है इसमें जिवासमिंधन का उपयोग होता है इस संयंत्र के निर्मान से पारिष्टितिक तंत्र नष्ट हो जाते है यानि कि वहाँ के जो जीव जनत्य होते है उन पर इसका असर पड़ता है ठीक है? चलिए अगला स्वाल देखते है question number 37 क्या कहता है? source cell के उपयोग में क्या सिमाएं है? तो देखे, source cell के उपयोग में क्या सिमाएं होती है? या अतिधिक महंगा होता है ठीक है? source cell हर को effort नहीं कर सकता है चलिए question number 38 क्या कहता है? नाभीकिय उर्जा के उपयोग की क्या सिमाएं है? तो नाभीकिय उर्जा के उपयोग की सिमाएं पूछ रहा है तो यहाँ पे हो जाएगा आपका option D नाभी के अपसिष्ट का भंडारन में समस्या उत्पन होती है ठीक है तो यह हो जाएगा आपका 38 का D चलिए question number 39 क्या कहता है निमलिखित में कोन उर्जा स्रोत का उप्योग करना परियावरन के लिए सबसे अधीक अच्छा है मतलब यहाँ पे उर्जा के कुछ स्रोत दिये हुए है ठीक है तो आपको बताना है कि इन में से किसका इस्तमाल जब हम करेंगे तो परियावरन के लिए वो स्वच होगा यानि कि अच्छा होगा ठीक है चलिए क्वचन नमर्फोटी क्या कहता है निमलिखित में किस विधुद संयंत्र में जिवास मिंधन का परियोग होता है तो यह होता है आपका तापिये विधुद संयंत्र में ठीक है तापिये विधुद संयंत्र में जिवास मिंधन का परियोग होता है तो students इस वीडियो में हमने 40 के 40 questions को deal कर दिये हैं और एक questions आपके लिए छोड़ा हूँ मैं ठीक है उसका answer आप comment में हमें जरूद दिजिएगा हमें आपके comment का इंतजार रहेगा और उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करे चैनल को subscribe कर ले और bell icon को press कर ले हमारी वीडियो की notification सबसे पहले पाने के लिए अगर ये वीडियो आपको educational purpose से अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जादस जादस share करे आप इससे अपने family members के साथ share कर सकते हैं अपने छोटे भाइबन के साथ share कर सकते हैं और friends के साथ भी share कर सकते हैं ठीक है और students एक बात का ध्यान रखे कि इन सभी set का त्यारी करना आप लोग के लिए बहुत ही important है क्योंकि exam में इससे questions आएगा ही आएगा हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद मिलते आप से अगली वीडियो में